Hello everyone, welcome you all at Lokesh sir unlimited study zone. So प्यारे बच्चों, आज की जो क्लास टोटली हम डेडिकेट कर रहे हैं वो आपके एक टॉपिक को डेडिकेट कर रहे हैं जिसका नाम है कोलिजन। ठीक है ना। आज के टॉपिक में हम टोटली और टोटली यहाँ पर हम क्या पढ़ने वाले हैं, कोलिजन पढ़ने वाले हैं।
Collision
C O double L I S I O N. Collision को यदि हम नॉन फिजिकल वर्ड में समझें विदाउट फिजिक्स के, तो इसका मतलब होता है सामान्य तौर पे टक्कर। अगर अंग्रेजी भाषा की बात की जाए तो इसका मतलब होता है ये टक्कर, मगर इसमें काफ़ी सारी चीज़ें छिपी हुई हैं।
टक्कर
फिजिक्स में अगर एक बॉडी ये है, इसकी वेलोसिटी ज़्यादा है, इसकी वेलोसिटी मैं u1 मान लेता हूँ, और एक दूसरी बॉडी जो है इसकी वेलोसिटी क्या है, u2 है। U1 सिंपली u2 से क्या होना चाहिए, ज़्यादा होना चाहिए। तो अगर ये टकराते हैं तो टक्कर के बाद इनकी वेलोसिटी कुछ कुछ बदलेगी। मान लीजिए टक्कर के बाद जो पहली बॉडी ए थी उसकी वेलोसिटी हो गई है v1 a, और टक्कर के बाद जो दूसरी बॉडी है बी, इसकी वेलोसिटी कितनी हो गई है v2। तो अब ये दो टक्कर दो टाइप की हो सकती है। फिजिक्स के लॉज को देखते हुए ये टक्कर दो टाइप की हो सकती है। टक्कर मतलब ये कोलिजन दो टाइप का हो सकता है। एक हो सकता है इलास्टिक कोलिजन और दूसरा कोलिजन हो सकता है inelastic collision. Elastic collision का मतलब होता है ऐसा कोलिजन जिसमें दो चीजों का कंजर्वेशन होता है। एक मोमेंटम कंजर्वेशन, पहला जो कंजर्वेशन होगा वो होगा मोमेंटम कंजर्वेशन। मोमेंटम कंजर्वेशन मतलब चेंज इन मोमेंटम नहीं होगा, यानी कि change in momentum equal to zero. दूसरा कंजर्वेशन मतलब कि काइनेटिक एनर्जी कंजर्वेशन, मतलब डेल्टा काइनेटिक इक्वल टू कितना, जीरो। काइनेटिक एनर्जी भी कंजर्व रहेगी, मतलब initial kinetic energy equal to final kinetic energy, और मोमेंटम तो है ही। इसी तरीके से इनइलास्टिक कोलिजन में मोमेंटम तो कंजर्व रहेगा, मतलब delta P equal to zero, मगर काइनेटिक एनर्जी कंजर्व रहेगी, मतलब delta K is not equal to zero. तो पहले हम पढ़ेंगे आज इलास्टिक कोलिजन को, ऐसा कोलिजन जिसमें कि मोमेंटम भी कंजर्व रहता है, काइनेटिक एनर्जी भी कंजर्व रहती है, उसको हम क्या बोलते हैं, इलास्टिक कोलिजन।
इलास्टिक
आइए देखते हैं इलास्टिक कोलिजन को समझने के लिए हम एक, हमारे पास हम दो बॉल ले लेते हैं। ये हमारे पास पहली बॉल है, कुछ ज़्यादा मोटी बॉल बन गई है, <clears throat> ठीक है। तो हमारे पास ये फर्स्ट बॉल है, फर्स्ट बॉल है, ओके, और दूसरी बॉल ये मैंने इसके सामने बना दी है जी, ये देखिए। अब दोनों के स्पेसिफिकेशन मैं लिख रहा हूँ। पहली बॉल जो है इसका मास कितना है, m1, और ये बॉल जो है ये u1 वेलोसिटी से इधर की ओर आ रही है। दूसरी बॉल जो है इसका मास कितना है, m2, और इसकी वेलोसिटी कितनी है, u2। टक्कर के बाद दोनों के बीच में कुछ हुआ, ये बीच में कहीं पर टकराए हैं, ओके। टकराने में क्या हुआ, फोर्स का लेना देना हुआ होगा, और टकराने के बाद में देखिए बॉल की जो नई वेलोसिटी हो गई है, फ़र्स्ट हो गई है we one और ये क्या हो गई है इसकी we to to. अब यदि मैं मोमेंटम की बात करूँ तो इस वाली बॉल का इनिशियल मोमेंटम कितना होगा? M one you one इस वाली बॉल का initial momentum M two U two इस वाले बॉल का मोमेंटम कितना? Final M one V one और इसका momentum M two V two ये तो हो गई। काइनेटिक एनर्जी यदि मैं पहले वाले की देखूँ तो half M U one square M one U one square इस वाले की kinetic energy half M two U two square इस वाले की kinetic energy half M one V one का स्क्वायर और इस वाले की हाफ़
Two half M M two V two square.
ये हो गई काइनेटिक एनर्जी। अब देखिए, अब हम कंजर्वेशन ऑफ़ मोमेंटम और कंजर्वेशन ऑफ़ एनर्जी लगाएँगे तो लिखेंगे हम बाई कंजर्वेशन ऑफ़ मोमेंटम। तो मोमेंटम कंजर्वेशन की थ्योरी क्या कहती है देखिए, मोमेंटम कंजर्वेशन की थ्योरी कहती है P before equal to P after, P before equal to P after. So P before equal to P after को हम डिफाइन करते हैं। देखिए P before कितना हो जाएगा? M one U one plus M two U two equal to M one V one plus M two V two. यहाँ से थोड़ा सा हमको एक रिजल्ट निकलेगा। देखिए m1 हमने ले लिया है, यहाँ पे U one minus M one V one equal to, ध्यान रखिएगा पहले we to आ रहा है और बाद में कितना आ रहा है यहाँ पे M M two U two, M two U two. देख लीजिए कुछ नहीं किया, इधर का उधर, इधर का इधर कर दिया मैंने, ट्रांसपोज कर दिया इसको। सो, अब यहाँ से m1 common ले लीजिए तो कितना बनेंगे आपके पास में u1 one minus we one और यहाँ पे m2 common ले लीजिए, ये ले लीजिए कितना v2 two minus U two. ये रिलेशन बहुत काम में आने वाला है, इसको आप नंबर वन दे दो। ठीक है जी, क्लियर हो गया। अब यहाँ साइड में मैं काइनेटिक एनर्जी कंजर्वेशन सॉल्व कर देता हूँ, क्योंकि इसमें conservation of momentum by conservation of kinetic energy. ठीक है जी, तो काइनेटिक एनर्जी कंजर्वेशन क्या कहता है कि initial K initial equal to K final, K initial equal to K final.
Yes. Final.
तो के इनिशियल एनर्जी देखिए कितना होगा, half M one U one का square plus half M two U two का square equal to half M one V one का square plus half M two V two का स्क्वायर। ठीक है जी, अब देखिए हाफ हाफ आप कॉमन लेके कैंसिल कर दीजिए दोनों तरफ से, दोनों तरफ से कैंसिल हो जाएँगे कॉमन लेने के बाद। मैंने डायरेक्टली कैंसिल कर दिए क्योंकि बात एक ही है। अब यहाँ से देखिए एम वन you one का square minus M one V one का स्क्वायर आप लिख सकते हैं ना इधर से लाके, और यहाँ पे क्या बैठा हुआ है एम टू we to का स्क्वायर और माइनस,
Yes sir. Square और minus M two U two का square.
बिल्कुल सही एम टू you to का स्क्वायर। एम वन आपने यहाँ से कॉमन ले लिया, क्या बच गया U one square minus V one square.
U one square minus V one square.
इधर से m2 common ले लिया तो बच गया कितना?
Two square.
V2 square minus u two का स्क्वायर। इसको आप सिंप्लीफाई करके लिख सकते हैं m one u one minus v one into u one plus v one equal to m two v two minus u two और ब्रैकेट में v two plus u two. ये देखिए रिलेशन नंबर टू है, बहुत काम का। ओके, यहाँ तक एक पार्ट, पहली चीज, पहली चीज यहाँ तक दोनों आपने लॉज लगा लिए हैं, एक काम बड़ा काम आपका यहाँ तक आ चुका है।
Yes.
अब क्या करना आपको, अब आपको वन में टू को या टू में वन को जिसको जिससे डिवाइड करना हो कर दीजिए। तो मैं क्या करता हूँ, वन डिवाइडेड बाई टू, क्या करूँगा मैं, वन डिवाइड बाई टू, है ना। So by first equation divided with the second equation. तो देखिए फर्स्ट इक्वेशन लिखता हूँ, क्या देखिए फर्स्ट इक्वेशन है m one u one minus v one equal to m two v two minus u two. Clear है,
Yes sir.
ये फर्स्ट इक्वेशन है। और दूसरी इक्वेशन देखिए क्या है यहाँ पे, दूसरी इक्वेशन आप सेकंड में से फर्स्ट को भी कर सकते हो, ऐसा कुछ जरूरी नहीं है, जो आपको अच्छा लगे। अच्छा आपको लगेगा कि आप सेकंड से फर्स्ट को करो, क्योंकि सेकंड में ऊपर ज़्यादा क्वांटिटी है, तो मैं भी क्यों ना सेकंड से फर्स्ट को कर दूं, जो बच्चों को सिंपल लगे वो करो भाई। तो सेकंड से फर्स्ट को करते हैं, सेकंड डिवाइडेड बाई फर्स्ट, ठीक है ना। तो सेकंड इक्वेशन ऊपर लिखता हूँ, देखिए एम वन, सेकंड में क्या देखिए u one minus v one और क्या है u one plus v one equal to m two, इधर है v two minus u two और यहाँ है v two plus u two.
V
अब डिवाइड वाली बात दोनों में, तो कितना है m one u one minus v one, ये देखिए ऊपर लिखा है equal to, sorry equal to तो लगा दिया अपन ने, m two v two minus u two.
U two.
चलिए कैंसिल करिए, ये कैंसिल हो गया इससे और ये पूरा का पूरा हो गया कैंसिल इससे।
Yes sir.
देखिए जो मेन आपके पास आया वो क्या आया, वो आया u one plus v one equal to u two plus v two. Okay, u one plus v one equal to u two plus v two, हम्म बिल्कुल सही है। U one plus v one equal to u two plus v two. देखिए ये जो चीज़ आई है ना, ये बहुत काम की चीज़ है आपके लिए, बहुत ही काम की चीज़ है। इससे कई सारी चीज़ें बन सकती हैं। आप इसको जिस रूप में लिखो, काम आपको फाइनली यही आने वाला है। अब आप इसको ऐसे लिखो, कैसे लिखो देखो मेरे लिए, बोलो u two minus u one, u two minus U one, ये मतलब आपने you one को इधर ले गए हो, ले गए हो, ठीक है ना जी।
U one. Yes sir. Yes sir.
You one को आप यहाँ ले गए हो, तो यहाँ पे कौन बचा, बोलो we one और माइनस कितना, We to.
V one. V two.
तो इसको पलट करके मैं लिख लूँ, अच्छा लिखेगा, बोलो u two minus u one equal to v one minus v two, ठीक है ना।
V two. Yes sir.
इसको आप ऐसे भी लिख सकते हैं यहाँ, जैसे पहले लिखा था कि v one minus v two equal to u two minus U one, ठीक है ना।
U one. Yes sir.
ये बहुत काम की चीज़ है है ना। अब एक चीज़ देखिए इससे, आप यदि यहाँ पे माइनस कॉमन ले लें तो ये क्या बन जाएगा, माइनस का v two, v two plus में हो गया और we one किसमें चला जाएगा, माइनस में, और ये क्या है u two minus u one.
Yes sir. Minus minus U
तो देखिए ध्यान से देखिए ये क्या है, ये क्या चीज़ होती है, रिलेटिव वेलोसिटी होती है। क्या होती है, तो इसको बोलेंगे relative velocity before collision, relative velocity before
relative velocity collision
collision, collision. और ये क्या है, ये है रिलेटिव वेलोसिटी आफ्टर कोलिजन, मतलब कि निगेटिव लगा है तो निगेटिव, और ये क्या है रिलेटिव वेलोसिटी आफ्टर,
collision.
हाँ कोलिजन।
अच्छा ये वाला आफ्टर हो गया, ये वाला बिफोर हो
जी हाँ, वी तो आफ्टर में था ना, वी के सिग्नल्स तो हमने आफ्टर में यूज करे ना, तो ये बाद की रिलेटिव वेलोसिटी है और ये इनिशियल रिलेटिव वेलोसिटी, मतलब रिलेटिव वेलोसिटी जो होती है दोनों की इक्वल होती है, बट एक का साइन निगेटिव रहता है,
yes sir yes sir सर आपस में टकराने के बाद निगेटिव में कन्वर्ट हो
बिल्कुल निगेटिव में हो जाती है, क्योंकि देखिए जब शुरुआत में था तो ये एक दोनों के पास में आने की बात कर रहे थे, आ रहे थे ना, ये पास में आ रहे थे, और टक्कर के बाद क्या हो जाएगा, दूर जाएँगे, टक्कर के बाद क्या हो जाएँगे, दूर जाएँगे, समझ में आया ना।
यस सर दूर दूर जाएँगे। Yes sir
तो पहले रिलेटिव वेलोसिटी अप्रोच कर रही थी, अब दोनों एक दूसरे से क्या जा रहे हैं, दूर जा रहे हैं, इसलिए निगेटिव साइन आया है। तो मेनली आपको याद रखने की चीज़ ये है कि u two minus u one is equal to negative of v two minus v one. यदि आप याद कर पाते हैं तो बहुत अच्छी चीज़ है, बहुत बढ़िया रिजल्ट है ये। हो सकता है कि यहीं तक एग्जाम में आ जाए कि शो करिए कि relative velocity after collision equal to relative velocity before collision का निगेटिव या एक साइड निगेटिव रहेगा, ठीक है ना।
collision yes sir
तो यहाँ तक तो बात हो चुकी है, यहाँ तक हम आकर के खड़े हुए हैं, किसमें खड़े हुए हैं हम, यहाँ तक आकर के, यहाँ तक हम आकर के खड़े हुए हैं कि u2 minus u1 is equal to negative of v2 minus v1, यहाँ तक हमने सीख लिया है।
even yes
या उल्टा कहिए यदि माइनस साइन को यहाँ भेज दिया जाए तो मैं कह सकता हूँ v2 minus v1 is equal to negative of u2 minus u1, दोनों ही चीज़ें हैं। और यदि ये सब कुछ कठिन लग रहा है तो आपका पुराना वाला सही है, u1 plus v1 equal to u2 plus v2, यही था ना भाई साहब ऊपर, ये देखिए सबसे ऊपर, हाँ u1 plus v1 equal to u2 plus v2।
V two
मतलब क्या मैं कह रहा हूँ कि ये सारे रिजल्ट इसी को इधर उधर करके बने हुए हैं। ये है अपना मेन इक्वेशन, हाँ या ना भाई, u1 plus v1 equal to u2 plus v2, इसी से ये बना, बोलिए हाँ, इसी से क्या बना, ये बना।
yes sir yes
तो मेन आप इसको याद रखें, चाहे इसको याद रखें, चाहे इसको याद रखें, समझ गए ना।
yes
स्वादानुसार जैसा क्वेश्चन आएगा उसको एडजस्ट कर लीजिएगा। तो फिलहाल हमको जरूरत है इसकी u1 plus v1 equal to u2 plus v2 की, ठीक है ना।
V two
अब आइए हमें क्या निकालना है। देखिए जब टक्कर हुआ था तो हमें क्या पता था और क्या नहीं पता था। जब टक्कर हुआ था तो हमें पहले वाले पार्टिकल की वेलोसिटी u1 पता थी, टक्कर करने के पहले हम ही ने भेजा था, u2 भी पता था, बोलिए हाँ।
yes sir yes sir
दो स्ट्राइकर आपने गोटी मारी कैरम में, एक मारी ये, एक मारी ये, दोनों की वेलोसिटी आपको पता है। टक्कर होने के बाद की वेलोसिटी ना तो v1 की पता है और ना तो v2 की पता है।
We to की।
तो अब हमको इन दोनों वेलोसिटी को निकालना है। तो हम सबसे पहले v1 निकालेंगे और उसके बाद क्या निकालेंगे? V2।
V two.
तो सबसे पहले मैं v1 निकालने में इंटरेस्टेड हूँ, तो मैं यहाँ पे लिखूँगा, इसको मैं कहूँगा estimating v1। Estimating v1, estimate करना मतलब पता लगाना एक तरीके से, ठीक है ना।
V one.
तो सबसे पहले मैं v1 का पता लगाने जा रहा हूँ।
Yes
चलें, तो v1 का पता लगाने जा रहा हूँ।
yes sir.
तो सबसे पहले मैं कौन सा इक्वेशन उठाऊँगा? देखिए v1 का पता लगाने के लिए मुझे कौन से इक्वेशन की ज़रूरत पड़ेगी। यदि मैं v1 का पता लगाने जा रहा हूँ तो मुझे इस इक्वेशन की ज़रूरत पड़ेगी। ये थोड़ा सिंपल है, m1 v1 minus u one equal to m two v two, sorry देखिए गलत बोल गया, m one u one minus v one equal to m two v two minus u two. लिखने में बहुत सावधानी बरतिएगा, ये कई बार गलत हो जाता है। तो अब मैं लिख रहा हूँ, देखिए क्या था रिलेशन, एम वन क्या था बोलिए, u one minus v one equal to m two.
U one minus V one to M two V two minus U two.
जी हाँ, तो ये था m one u one minus v one equal to m two v two minus U two.
U two.
ठीक है, आपको क्या निकालना है, we one.
Yes sir.
क्या निकालना है, We one.
V one.
Known क्या है, you one पता है और you to पता है, हाँ या ना।
Yes sir.
Unknown क्या है, we one और we to.
V two.
तो एक टाइम में दो लोगों से लड़ाई तो नहीं हो सकती we one और we to से, तो we to को या तो गायब कर दोगे तो we one आ जाएगा।
Yes.
तो हमारे पास रिलेशन क्या था याद होगा आपको, U one plus V one equal to U two plus V two.
U plus V two.
तो यहाँ से we to की वैल्यू निकाल लो अपने काम के लिए। तो we two equal to कितना निकलेगा, देखो ध्यान से, U one plus V one minus U two, क्योंकि ये you to यहाँ आ जाएगा तो माइनस में आ जाएगा, कहीं यहाँ आया ना, तो ये किसकी वैल्यू आ गई, we to की। और we to की वैल्यू, यही वैल्यू आपको उठा के यहाँ पे रखनी है, ये जो मैंने टिक लगाया है। डन।
Yes sir.
चलिए तो पुट करते हैं। देखिए एम वन का मल्टीप्लाई you one के साथ क्या हो गया, M one U one minus M one V one और एम टू, ठीक है।
V
और we to की वैल्यू रखने का वक्त आ चुका है, तो we to की वैल्यू क्या है, U one plus V one minus U two, okay, और माइनस you to एक बार फिर से ये वाला है ना, ये तो इसकी पार्टी के थे तीनों We to के, और ये minus U two.
plus V one minus U two minus U two. Yes sir. Yes sir.
So M one U one minus M one V one equal to, देखिए अब अंदर कुछ हो सकता है क्या, नहीं, मल्टीप्लाई होगा सीधा सीधा,
Sir U two U two cancel नहीं हो जाएँगे?
डबल कैंसिल नहीं होंगे बेटा, ये भी माइनस है ये भी माइनस है तो ऐड हो जाएँगे। तो U one plus V one minus two U two.
प्लस हो जाएँगे हाँ। two you to. ठीक।
चलिए M one U one minus M one V one equal to M two U one plus M two V one ओके, और minus two M two U two, clear है?
Yes sir.
Minus two M two U two. अब एक काम करते हैं हम कि हम we one और we one सभी को एक तरफ ले लेते हैं, ठीक ना।
Yes sir.
देखिए तो हम क्या करेंगे, हम we one वाली पार्टी को एक तरफ ले लेते हैं और we to वाली, सॉरी you one you to वाले को सबको एक तरफ ले लेंगे। तो देखिए यहाँ पे, हम्म, यहाँ पे एम वन you one है, तो मैं क्या लिखूंगा, देखिए एम वन you one, ये एम टू वाला इधर जाएगा तो ये कितना हो जाएगा M two you one, clear है।
Yes sir.
फिर यहाँ से ये हो जाएगा two M two U two, और we one वाली पार्टी को, तो we one के लिए कौन बैठा है यहाँ पे राइट साइड में, ये बैठा है, तो मैं पहले लिख देता हूँ एम टू we one और उधर से आ गया क्या M one we one, done.
Yes sir.
यहाँ से मैं यदि क्या कॉमन ले लूँ, इधर से मैं you one common ले लूँ, तो you one common लिया तो ये कितना बन गया M one minus M two, clear, M one minus M two plus two M two और साथ में कितना you to, और यहाँ से मैंने we one common लिया तो ये कितना बन गया M one plus M two या M two plus M one, दोनों एक ही चीज़ है, है ना, M one plus M two.
U one. Yes sir. M
तो we one की वैल्यू तैयार है हमारे पास आने के लिए। तो पहले एक काम करो, इस अच्छा दिखने के लिए इसको इधर ले जाओ और उसको इधर ले जाओ, क्योंकि हमको वैल्यू निकालनी है, है ना।
yes sir.
तो मैं पलट करके लिखता हूँ जिससे अच्छा लगेगा। V one M one plus M two equal to M one minus M two into कितना है you one, है ना, और plus two M two U two, ठीक है।
U M two. U one. Two U. Yes sir.
तो we one क्या करेगा, we one की वैल्यू निकालोगे तो ये मल्टीप्लाई वाली चीज़ कहाँ जाएगी, डिवाइड में, तो दोनों के डिवाइड में दे दो इसको। So M one minus M two into कितना you one और डिवाइडेड बाई कितना आएगा M one plus M two plus two M two divided by M one plus M two multiply by U two.
M one plus U.
तो ये हमारे पास वेलोसिटी फर्स्ट आ चुकी है, फर्स्ट ऑब्जेक्ट की हमारे पास वेलोसिटी आ चुकी है, ठीक है ना। ध्यान रखिएगा पहले ऑब्जेक्ट की ये वेलोसिटी है, ठीक है। तो इसको मैं अंडरलाइन कर देता हूँ, ये देखिए ये मेरे पहले ऑब्जेक्ट की वेलोसिटी है we one, ठीक है ना।
Yes sir.
तो we one की वेलोसिटी याद रखिएगा, इसको याद करना पड़ता है डेरिवेशन को, क्योंकि डायरेक्टली न्यूमेरिकल आ जाता है, तो इसकी आप प्रैक्टिस करके जाएंगे। तो कैसे होती प्रैक्टिस इसकी, देखिए we one, we one जो है दो कंपोनेंट में टूटेगा, कुछ हिस्सा you one का होगा और कुछ हिस्सा क्या होगा you to का।
U two का
और यहाँ पर क्या लगाइए प्लस, यहाँ पे क्या लगाएंगे plus, upon में पहले में भी M one plus M two और दूसरे में भी M one plus M two, ठीक है ना।
plus M two. Yes.
यहाँ पर क्या आएगा, फर्स्ट वाले में आएगा M one minus M two, मतलब दोनों का माइनस, ठीक है ना। और यहाँ इसका आएगा टू सेकेंड वाला mass M two two M two clear है?
Yes
तो आप यदि इसको इसे याद कर सकते हैं तो बहुत बढ़िया है। और फॉर्मूले में आप ये लगा दीजिए, ब्रैकेट लगा दीजिए, ठीक है ना। बार बार इसकी प्रैक्टिस कर लीजिए तो आपका we one, जैसे मैंने प्रैक्टिस कर रखी तो मुझे याद हो गया we one equal to होता है, ऊपर माइनस होता है M one minus M two, और नीचे होता है कितना, M one plus M two.
M
Okay, यहाँ पे you one आता है, प्लस यहाँ पे लगता है, फिर यहाँ पे टू एम टू हो जाता है, नीचे एज it is होता है M one plus M two और साथ में यहाँ पे you to.
M two U
ये आ गया आपका फर्स्ट वेलोसिटी we one की। अब आपको निकालना है वेलोसिटी we to की। किसकी निकालनी वेलोसिटी?
V two
बिल्कुल ऐसे ही निकलेगा वेलोसिटी we to की, इसी इक्वेशन से निकलेगा। बस पिछले बार आपने किसको गायब किया था? We to को गायब किया था। इस बार किसको?
इस बार we one
we one को गायब करेंगे। तो चलिए यहीं पर कर लेते हैं हम लोग ये सारा काम और हम निकाल देते हैं।
sir इसमें बस वी वन की जगह वी टू आ जाएगा, बाकी पूरा सेम उतरेगा।
देखिए अब क्या होने वाला है। तो एस्टिमेटिंग we to, अब यहाँ पे हम we to estimate करने वाले हैं, ठीक है ना।
Yes sir
तो मैं यहाँ पे फिर से स्टार्ट करता हूँ, मैं लिखूंगा एस्टिमेटिंग we to, यानी कि सेकेंड ऑब्जेक्ट की वेलोसिटी हम निकालने वाले हैं। We one तो निकाल चुके हैं।
yes sir
तो देखिए यहाँ पे हमको किसको गायब करना पड़ेगा? We one को गायब करना पड़ेगा, है ना।
yes
तो हमारे पास क्या रिलेशन था? यही वाला रिलेशन था, U one plus V one equal to U two plus.
V two
तो we one की वैल्यू यहाँ से आइडेंटिफाई कर लीजिए, तो we one equal to हो जाएगा U two plus V two minus U one, बस। अब इसी चीज़ को आपको यहाँ पे पुट करना है। किस में पुट करना है? वही इक्वेशन नंबर फर्स्ट। चलिए फर्स्ट इक्वेशन में लिख देता हूँ पहले M one U one minus V one equal to M two V two minus U two.
yes V two minus U
अब वैल्यू रखने का समय आ चुका है, पुराने काम से हमें कोई मतलब नहीं। चलिए यहाँ पे एम वन you one की वैल्यू तो you one है, माइनस, सावधान रहिए क्या चुका है, माइनस, क्या लगा है, minus, और we one की वैल्यू ये है, तो आपको पता है कि माइनस साइन बदल देता है, तो you to जो प्लस में है वो क्या हो जाएगा, minus में, we to जो प्लस में है वो क्या हो जाएगा, माइनस में, और you one जो माइनस में है वो किसमें हो जाएगा, हाँ ठीक है, और M two V two minus U two as it is रहेगा।
minus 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 plus में। यस सर सर ये जैसे you one के बाद तो माइनस ऑलरेडी है, तो you to में भी तो माइनस लगना चाहिए।
लगा ना माइनस, ये देखिए ये माइनस था ना we one की जगह, you one के बाद माइनस we one था, तो इसने इस पूरे we one को माइनस कर दिया, ये भी माइनस, ये भी माइनस, और माइनस माइनस क्या हो गया, प्लस हो गया।
यस सर प्लस हो गया।
तो इसने माइनस ने अटैक किया ना पूरे के ऊपर, कर तो दिया। चलिए अब वैल्यू हमको संभालनी है, इसको पुट करते हैं, देखते हैं जो जो हो रहा अंदर देखते हैं। तो सबसे पहले क्या होगा, देखिए यहाँ पे M one U one U two, U one दो बार है, देखिए you one और you one, तो मैं लिख सकता हूँ two U one minus U two और माइनस का V two equals to M two bracket में V two minus U two.
One V two
ठीक है?
Yes sir.
मल्टीप्लाई कर दीजिए तो ये हो जाएगा two M one U one minus M two U two minus M, यहाँ पे गलती हो गई देखिए, एम वन यू टू होगा, ऐसी गलती बहुत ज़्यादा होती है, M one U two minus M one V two equal to M two V two minus M two U two.
U M two हाँ जी। U two U
ठीक है जी, चलिए अब क्या होने वाला है इसके बाद, ये देखिए अब हमको वही we one we to एक तरफ करना है, तो हमको इस बार we to निकालना है, तो हमको we to एक तरफ करना पड़ेगा।
yes sir.
तो यहाँ पे क्या है देखिए एम टू वी टू है और यहाँ से एम वन वी टू इधर ले आइए, माइनस है तो यहाँ पे आके क्या बन जाएगा plus M one V two, M one V two. अब यहाँ देखिए ये क्या है two M one U one है और एम वन यू टू ये है और एम टू यू टू ये है, है ना। तो क्या लिखूंगा मैं, देखिए ये चीज़ प्लस में आ जाएगी इधर आके, तो plus M two U two और माइनस का M one you to, ठीक है ना, माइनस का एम वन यू टू।
U yes sir.
सब कुछ सही चल रहा है, बस हमको वैल्यू निकालनी है। चलिए वैल्यू निकालते हैं, चलिए वैल्यू निकालते हैं। देखिए कैसे निकलेगी वैल्यू, यहाँ से आप we two common ले लीजिए तो कितना बन गया M one plus M two, M one plus M two, okay.
M two
और यहाँ पे जो है वो है two M one U one, ठीक है ना। और यदि मैं प्लस यहाँ से ले लूँ कॉमन यू टू तो क्या बचेगा यहाँ पे M two minus M one, M two minus M one, ठीक है ना।
M one
देखिए पिछले बार जो था, पिछले बार क्या हुआ था, पिछले बार इधर M one minus M two था फर्स्ट में, ठीक है ना।
yes sir.
और इस बार क्या हो रहा है, इस बार हो रहा है M two minus M one, थोड़ा सा, क्योंकि यहाँ पर वी टू निकाल रहे हैं।
M one
तो चलिए वी टू की वैल्यू फाइनली मैं इसको पलट के लिखूं पिछले बार के जैसे तो बेहतर लगेगा। तो वी टू ब्रैकेट में M one plus M two equal to two M one U one plus M two minus M one into कितना यू टू।
U two
चलिए तो V two equals to two M one upon क्या हो जाएगा M one plus M two और ये ब्रैकेट में जाएगा क्या आएगा यू वन और plus M two minus M one upon plus M two और यहाँ पर क्या यू टू।
M two M one plus M multiply में U
देखिए थोड़ा सा डिफरेंस है अगर देखें आप दोनों इक्वेशंस को। पिछले बार का इक्वेशन ये है वी वन और इस बार का इक्वेशन क्या है ये वी टू, है ना। वी वन में देखिए पहले माइनस आता है, इसमें बाद वाले माइनस आता है। इस वाले में टू एम टू आता है, इसमें क्या आता है टू एम वन आता है, ठीक है ना।
yes sir.
क्लियर हुआ? तो ये दोनों मेन इक्वेशन आपके आ चुके हैं।
Yes
यदि आप वी वन को याद करें, एक बार मैं यहाँ भी लिखवा देता हूँ, तो वी वन क्या था यहाँ पे याद होगा, यहाँ पे वी वन था M one minus M two upon M one plus into U one, और फिर इसके बाद यहाँ पे क्या हो गया था, two M two upon M one plus M two into U two.
M two. U one U
अब आप अच्छे से देख लीजिए दोनों इक्वेशन को, क्योंकि दोनों इक्वेशन आपको याद होने चाहिए। इन पर डायरेक्ट क्वेश्चन आएगा बिना कुछ करे, सीधा सीधा इन पर आपको क्वेश्चन आ जाएगा दोनों इक्वेशंस पर, ठीक है ना। इन दोनों इक्वेशन पर आपको सीधे सीधे क्वेश्चन आ जाएगा, ये देखिए, ठीक है ना। तो इनको आप डायरेक्ट फॉर्मूले के तौर पे आप इनको याद कर लीजिए, लिख लीजिए इनको कहीं पर, बहुत इंपॉर्टेंट है ये V2 की वैल्यू और V1 की वैल्यू, ठीक है ना।
yes sir
चलिए नोट करिए। ओके तो गाइज यहाँ तक हम पहुँच चुके हैं। अब आइए देखते हैं इनके स्पेशल केस। क्या देखते हैं इसके special case.
special
Special case में सबसे पहला है कि अगर आपके पास दोनों बॉल जो हैं वो सेम मास की हैं, ओके, दोनों बॉल जो हैं same मास की हैं।
same
पहली ही बॉल का मास जो मैंने m1 लिया था, m1 टकराई थी किससे, m2 से, है ना। तो मैंने कहा दोनों के बॉल के मास सेम है, मतलब आप समझिए कि जैसे आप स्नूकर खेलते हैं, snooker billiards, sorry snooker बोले, बिलियर्ड्स खेलते हैं तो आप स्ट्राइकर भी उसी मास का रहता है और बॉल्स भी उसी मास की रहती हैं, रंग अलग रहता है, स्ट्राइकर व्हाइट कलर का होता है।
yes sir हाँ यस सर
तो दोनों सेम मास की बॉल्स है, मतलब एम मास की पहली भी बॉल है और एम मास की दूसरी बॉल है।
दूसरी भी
तो क्या होगा अगर आपने टक्कर मारी स्ट्राइकर ने जाकर के सेम मास की वेलोसिटी को, तो फिर क्या होगा देखिए, है ना।
yes sir
और पहली वाली की वेलोसिटी कितनी है, u1 है, और दूसरे की कितनी है, u2 है, ठीक है ना।
U yes sir
तो देखते हैं सेम मास के लिए क्या होगा। तो हम सेम मास में हमने क्या बोला, m1 one equal to M two, और इनको हम एक कॉमन मास मान लेते हैं m। क्या मान लेते हैं, m।
M
दोनों के मास कितने हैं, m है। तो चलिए मैं निकालता हूं सबसे पहले v1। क्या निकालता हूं, v1, velocity first ball की। तो क्या है, पहले का मास कितना है m, दूसरे का भी कितना है m, upon m plus m, यानी कि टू एम, टू एम हो गया, इंटू कितना u one plus, और यहाँ पे देखिए कितना हो गया टू एम, और नीचे हाँ वन और टू गायब हो जाएंगे क्योंकि दोनों के मास मैंने सेम मान लिए ना एम, भाई अलग अलग मास नहीं अब सेम है तो काय को अलग अलग लेने की।
M sir one और टू गायब हो यस सर ठीक है।
तो टू एम, एम प्लस एम कितना हो गया, नीचे भी टू एम हो गया, और यहाँ पे you to आ गया। तो देखिए ये तो जीरो हो गया, तो we one ये कितना हो गया zero, because m minus m equal to कितना हो गया जीरो।
Yes sir
तो इसको लिखने की जरूरत नहीं है, टू एम से टू एम cancel, ये कितना हो गया you to.
cancel
मतलब जो आपकी टकराने के बाद ऐसी टक्कर हुई थी, याद करिए आपको, ये you one था और ये क्या था you to था, और टकराने के बाद ये बन गया we one और ये बन गया we to, ठीक है ना।
yes sir
तो देखिए हुआ क्या, पीछे से गोटी आई और आगे वाली दौड़ रही गोटी को मार दिया, मार दिया।
yes sir
तो जो पीछे से जो गोटी आई है उसकी वेलोसिटी v1 है, V1 किसकी वेलोसिटी को ले लेगा?
Yes sir.
ये जो आगे वाली है उसकी वेलोसिटी को कौन ऑक्यूपाई कर लेगा? V1 ले लेगा।
V one.
समझ रहे हैं क्या हो रहा आप?
Yes sir.
V1 equal to U two हो गया, v1 equal to क्या हो गया?
U two.
U2 हो गया है, ठीक है ना।
Yes sir.
v1 equal to क्या हो गया है?
U two.
U2 हो गया। मतलब ये जो पार्टिकल है पुराना वाला जो ए है, ये क्या है? ए है ना, ये कौन है?
Yes
बी है, है ना।
yes sir.
तो ए ने किसकी वेलोसिटी को गेन कर लिया?
B की value.
बी की वेलोसिटी को ले लिया है। ये एक्चुअली इसके अंदर चली गई है फाइनली, ठीक है ना।
Yes sir.
तो जो फाइनल वेलोसिटी मिल गई है ए को, वो कौन सी हो गई है? वो बी की पुरानी वाली वेलोसिटी, यानी कि you to, ठीक है ना।
Yes sir.
क्लियर हो गया ना?
Sir लेकिन ये you one कहाँ से
मतलब बता रहे हैं, बता रहे हैं, बता रहे हैं। देखिए जी, पहले तो इसका समझो कि v1 कितना हो गया, तो v1 कितना हो गया?
you to हो गया।
U2 हो गया,
Yes sir.
ठीक ना। ये भी दौड़ के आ रहा था, ये भी दौड़ के आ रहा था, इसने इसको टक्कर मारी, तो किया क्या इसने? इसने अपनी वेलोसिटी इसको दे दी, और अभी देखना इसकी वेलोसिटी कौन ले लेगा?
Yes.
ये ले लेगा। मतलब इसकी v2 की वेलोसिटी क्या हो जाएगी? U1 हो जाएगी। v2 की वेलोसिटी क्या हो जाएगी?
U one.
U1, ठीक ना।
Yes sir.
मतलब एक तरीके से ये समझो कि स्ट्राइकर ने लाल कलर की गोटी को मारा, तो स्ट्राइकर की वेलोसिटी कौन ने ले ली? लाल कलर की गोटी ने। और लाल कलर की गोटी की वेलोसिटी किसने ले ली?
Striker.
स्ट्राइकर ने। उल्टा हो गया। अब देखो मैं v1 v2 की वैल्यू निकाल दूं आपके लिए, तो v2 क्या था देखिए, v2 निकालता हूं, ये देखिए v2 is equal to two M one, तो दोनों के मास सेम है, टू एम, नीचे भी कितना हो जाएगा टू एम, और इधर पे कितना you one, और प्लस एम माइनस एम कितना हो गया जीरो, खेल खत्म।
Yes sir. Two M. Yes sir.
तो ये देखिए Answer v2 equal to कितना हो गया U one, V two equal to U one, मतलब कि जो सेकेंड ये बॉडी है, सेकेंड वाली बॉडी है, वो किसकी वेलोसिटी ले लेगी?
Cancel. U one.
पहले वाली की।
पहले वाले की।
क्लियर हो गया?
Yes.
मतलब वेलोसिटी इंटरचेंज हो गई। वेलोसिटी क्या हो गई?
Interchange.
इंटरचेंज हो गई है, ठीक है ना। तो इसको ऐसे भी समझ सकते हो कि वेलोसिटी इंटरचेंज हो गई। तो एक बढ़िया सा एग्जांपल समझो इसमें, एक स्कूटर है, क्या एक स्कूटर है, ठीक है ना।
Scooter.
ये एक स्कूटर जा रही है, इसकी वेलोसिटी कितनी है मान लो, इसकी वेलोसिटी है 20 मीटर पर सेकेंड, 20 मीटर पर सेकेंड।
Per second.
इसने जा करके दूसरी स्कूटर को टक्कर मार दिया जिसकी वेलोसिटी कितनी है 10 मीटर पर सेकेंड।
Yes sir. Per second.
तो टक्कर मारने के बाद क्या होगा? वैसे मैं बता दूं कि स्कूटर का टक्कर परफेक्टली इलास्टिक नहीं होता है, इसलिए स्कूटर वाले केस में ये नहीं लगेगा।
नहीं होता।
ये केस में लगेगा परफेक्टली इलास्टिक बॉडीज, जो कि कभी होती ही नहीं है, जो हमारे वर्ल्ड में कभी होती ही नहीं है। इनको केवल आप इमेजिनरी कंसीडर कर सकते हो। तो मान लेते हैं कि अगर स्कूटर पक्की इलास्टिक होती तो फिर क्या होता सीन। तो 20 वाली 10 से टकराती, बोलो हाँ, क्लियर हुआ। तो टकराने के बाद मालूम क्या होता, ये बॉडी ए है और ये बॉडी क्या है, बी है।
बी।
अब यहाँ देखो, ये पहला वाला स्कूटर ए और दूसरा वाला स्कूटर बी, ठीक है ना।
यस।
तो ए वाली वेलोसिटी किसको मिल जाती, बी को।
बी को।
मतलब दूसरा जो स्कूटर है बी, अब वो कितने से भाग रहा होता, ट्वेंटी मीटर पर सेकेंड, मतलब इसने अपना धक्का इसको दे दिया, समझ में आ गया ना, और खुद कमजोर पड़ गया।
ट्वेंटी। Yes.
और इसकी जो वेलोसिटी है ए की, वो कितनी हो जाती है?
Ten metre per
Ten metre per second. I hope इस विजुअलाइजेशन से आपको कुछ समझ में आ गया होगा, है ना। ट्वेंटी और टेन की लड़ाई हुई तो ट्वेंटी ने अपना इसको दे दिया और उसका इसने ले लिया, ठीक है ना।
हो गई
बस याद रखना दोनों के मास सेम है, सबके इसके भी एम है, इसके भी एम है, तभी ये प्रॉपर्टी लगेगी। तो पहला केस हमारा बन चुका है जब दोनों की वेलोसिटी क्या हो, सेम हो, ठीक है ना।
yes sir.
अब चलिए सेकेंड केस है, अब हम सेकेंड केस डिस्कस करते हैं, case number second. Second case जो है हमारा, when M two is at rest, जब सेकेंड बॉडी रेस्ट पे हो, one of the body is at rest. अब भैया one of the body is at rest पे किसको रेस्ट रखोगे? पहले को तो रखोगे नहीं, नहीं तो टक्कर ही नहीं होगी, दूसरे को ही रखोगे, तभी तो टक्कर होनी भी तो चाहिए कोलिजन पढ़ने के लिए।
Yes yes sir. Yes
तो मैं लिखूंगा when M two is at rest, M two किस पे है?
rest
रेस्ट पे है। एम टू रेस्ट पे है मतलब you to कितना हो गया? जीरो।
zero
You to कितना हो गया? अब आइए देखिए केस बनाते हैं। ये बॉडी एम वन है, किस वेलोसिटी से मूव कर रही है?
yes
You one से।
one से
और ये बॉडी एम टू है, किस, अब you to से वेलोसिटी से मूव कर रही थी, बट you to हमने क्या ले लिया है? जीरो। टक्कर होने के बाद एम वन की वेलोसिटी कितनी हो जाएगी? We one, और एम टू की वेलोसिटी कितनी हो जाएगी? We to. Yes और नो?
yes
अब चलिए we one और we to के डिफरेंट डिफरेंट केस लिखते हैं। चलिए we one मैंने क्या बताया था बोलिए, we one equal to कितना निकला था बोलिए? M one minus M two, भूल गए हैं क्या आप लोग? M one minus M two upon M one plus M two into कितना?
M two M one
U one plus two M two, ठीक है ना जी, upon M one plus M two into कितना?
two M two yes sir into U
You to. अब देखिए यहाँ पे वैल्यू पुट करिए, देखिए you to कितना? जीरो है, you to कितना है?
zero zero
जीरो है। तो हम यहाँ पे वैल्यू पुट करते हैं तो वी वन इक्वल टू कितना हो जाएगा? We one इस तरीके से सॉल्व करने के बाद वी वन इक्वल टू हो जाएगा M one minus M two upon M one plus M two into कितना?
M two
You one, और ये सारा का सारा कितना हो गया? जीरो हो गया।
zero
ये सारा का सारा कितना हो गया? अरे भाई you to zero ना, रेस्ट पे है, तो वी वन की वेलोसिटी इतनी आ गई, वी वन की वेलोसिटी इतनी आ गई, समझ गए ना।
yes sir yes sir इतनी आ yes sir
ये रुका हुआ था, ये चल रहा था, ठीक है ना। सेकेंड केस देखिए वी टू निकालते हैं, तो we to कितना था याद होगा आपको? वी टू था two M one upon M one plus M two, है ना, two M one upon M one plus M two.
M two M two
बताइए वी टू में क्या आया था? You one आया था ना, ये भी जरा देख लीजिए एक बार कॉपी में जल्दी से।
yes sir
वी टू की वैल्यू बहुत इंपॉर्टेंट है भाई, वी टू की वैल्यू है ना।
yes sir U one आया
हाँ, तो वी टू में two M one upon M one plus M two into U one, ठीक है ना।
yes sir plus M two plus M one
हाँ, और बीच में प्लस आया था, और यहाँ पे क्या था बताइए? एम गलत बोल रहे हैं आप, प्लस नहीं आया होगा कभी, वी टू में प्लस नहीं आ सकता है।
M minus आया है
हाँ जी, मुझे तो माइनस लग रहा है। देखिए वी टू में, वी टू में वी टू कहाँ गया?
we to इधर है
ये वी टू है भाई, इधर लिखा हुआ है वी टू, ये लिखा है देखिए।
तो देखिए वी टू में M two minus M one सही करो भाई, गलत क्यों लिख रहे हो बच्चों?
हाँ माइनस है।
M two minus M one upon M one plus M two इसलिए कंफ्यूजन है ना, इसलिए बार बार बता रहा हूँ। M two minus M one upon M one plus M two into U two
Yes sir yes sir
ठीक है? अब देखिए, अगर इसमें क्या बोला मैंने? You to zero है। क्या है you to क्योंकि सेकंड बॉडी रुकी हुई है तो we to कितना आएगा?
zero
We to की वैल्यू भी आने वाली है। बोलिए two M one upon M one plus M two into U U one.
yes sir
ये देखिए, ये आ चुकी है हमारी दोनों वेलोसिटी, है ना?
yes
अगर बॉडी रुकी हुई है तो we one आ गया और क्या आ गया? We to आ गया। अभी दोनों के मास अलग अलग हैं। अभी दोनों के मास क्या है?
अलग अलग
अलग अलग। अब इसके अंदर एक स्पेशल केस लेते हैं कि दोनों के मास सेम हो। दोनों के मास क्या हो?
same
सेम हो। If M one equal to M two equal to M समझ गए ना?
yes sir
मतलब स्कूटर जो है वो खड़ी हुई स्कूटर से टकरा रही है, देख रहे हो?
yes sir
स्कूटर जो है, स्कूटर का मास कितना?
M
M और जो खड़ी हुई स्कूटर उसका मास भी कितना? एम ये आ रही है किस वेलोसिटी से? You one से। ये कितने से चल रही है? ज़ीरो से।
zero sir
तो अब टकराने के बाद क्या होगा? देखना मज़ा आने वाला है। सबसे पहले we one मतलब टकराने के बाद इसकी वेलोसिटी, टकराने के बाद किसकी वेलोसिटी? जो टकराई है, क्योंकि जो u1 है वही तो v1 बनेगा ना। ये a है और ये क्या है? B है।
B है।
तो यहाँ पे मैंने a बना दिया और यहाँ पे मैंने b बना दिया। देखो जी क्या होने वाला है, वी ए यानी कि फ़र्स्ट वाले की वेलोसिटी।
Yes sir
चलिए तो पुट करिए यहाँ पे m, देखिए मास दोनों के सेम है तो m minus m, m minus upon m plus m बोले तो टू एम इंटू कितना?
M
U one.
U one yes sir
Clear? ये तो निपट गया, ठीक है।
yes sir
और प्लस you to तो ज़ीरो है ही है, तो ये भी क्या हो जाएगा?
yes
ज़ीरो, क्योंकि you to he zero है।
yes sir
और मास से मास क्या हो गया? कैंसिल, तो ऑल टोटल कितना हो गया?
सब zero
ज़ीरो, सब कुछ ज़ीरो हो गया। मतलब ये चलने वाली गाड़ी जो है टकराई तो खुद रेस्ट पे आ गई, मतलब we one equal to कितना हो गया?
zero yes sir
ज़ीरो। क्लियर हो गया? अब देखते हैं जरा इसको, कहीं ऐसा ना हो कि इसको ये you one दे दे, मतलब खुद रुक गई और उस वाले को चला दी।
yes sir yes
तो मुझे एक बहुत बढ़िया खेल याद आ गया यहाँ पे, खो खो। याद है?
yes sir
खो खो में जब आप धक्का मारते हैं तो खुद जाके रुक जाते हैं और जिसको धक्का मारते हैं वो चलना शुरू हो जाता है, है ना?
yes sir yes sir yes sir हम रेस्ट पे आया था और अगला बॉडी मूव कर रहा था।
तो ये तो खो खो वाला केस हो गया बिल्कुल। और उसी ऐसी वेलोसिटी पे आया जिस पे आप चल के आ रहे थे, जिस पे आपने धक्का मारा।
Yes sir
चलिए देख लेते हैं, टैली कर लेते हैं। तो v2 is equal to क्या निकला था? ये निकला था, निकला था ना, ये v2 निकला था ना, हाँ।
yes sir yes sir
तो v2 का स्पेशल केस u2 को जीरो करने के बाद ये निकला था टू एम वन। तो मैं पुट करता हूँ, देखिए ऊपर कितना टू एम और नीचे m प्लस एम कितना हो गया भाई साहब? टू एम, और इधर खोपचे में क्या बैठा है? U one, to M से टू एम कैंसिल, आंसर कितना आ गया? अरे you one आ गया भाई, है ना। तो मतलब जो वेलोसिटी सेकंड वाले की है वो किसके इक्वल आ गई है? You one की है। मतलब जो इतने से चल रहा था वो आगे वाले को धक्का दिया, आगे वाले ने गेन कर ली वेलोसिटी। क्लियर हो गया?
yes sir.
यस, मजा आ गया। तो देखिए V two equal to U one, तो क्या कहेगा, thus when the masses are equal and one body is at rest, then after the collision second body comes to the rest and first body gains the velocity of the second.
Yes. Second.
गलत लिख दिया भाई साहब इसमें। Then after the collision first body come into the rest, collision के बाद जो पहली बॉडी है वो किसमें आ जाएगी, रेस्ट में आ जाएगी, और जो दूसरी बॉडी है वो फर्स्ट बॉडी की वेलोसिटी गेन कर लेगी।
Rest. Yes sir.
ठीक है जी, चलिए ये हो चुके हैं दो केस, ठीक है ना।
Yes sir.
अब तीसरा केस चल रहा है। अब तीसरा केस, मगर फिर से याद रहे बच्चों, हमको इस वेलोसिटी की ज़रूरत पड़ेगी जो मैंने यहाँ पे लिखा है, ये वाला डेरिवेशन, ये देखिए ये बहुत काम का है, ठीक है ना।
Yes sir.
तो इसको मैं फिर यहाँ पे भी ले चलता हूँ, मुझे यहाँ पे भी ज़रूरत पड़ेगी। ये लीजिए, मैंने यहाँ पे भी इसको पेस्ट कर दिया। आइए देखते हैं फिर से क्या ज़रूरत पड़ने वाली है। फिर से नया केस डेवलप होने वाला है, बहुत ही शानदार केस है। अगला केस मैं बता रहा हूँ, if M two is very very less than M one, अगला केस है lighter body it at rest. Third case है, देखिए if M two is very very less than M one, ठीक है ना।
M one. Yes.
If M two is very very less than M one, ये अलग सा केस मैं बना रहा हूँ, M two is very very less than M one.
M one.
इस केस का मतलब समझो, क्योंकि ये सारे केस आ सकते हैं एग्जाम में। M two is very very less than M one मतलब जो सेकेंड बॉडी है उसका मास बहुत कम है, सेकेंड बॉडी उसका मास बहुत कम है। मतलब हुआ क्या, एक तरीके से एक ट्रक है, ये ट्रक पहली बॉडी है, बोले जी हाँ, और ट्रक आ रहा है, और जो दूसरी बॉडी है ट्रक के सामने क्या है, साइकिल है।
Yes sir.
क्या है ट्रक के सामने, साइकिल।
Cycle.
तो साइकिल का मास कितना है भाई साहब, एम टू, और ट्रक का मास कितना है, एम वन।
M two.
देखो एम टू क्या है, बहुत कम है, ट्रक का मास कितना होता है, बहुत ज़्यादा, दस हज़ार किलोग्राम, सत्रह हज़ार किलोग्राम, बोलो जी ऐसा नो।
Yes sir.
और साइकिल कितने की होती है, दस किलो की,
दस किलो
है ना।
यस सर।
उल्टा लिख दिया मैंने, एम टू तो इस तरफ है, एम टू साइकिल कितने की, दस के जी की है, और ये seventeen thousand kilogram, yes और नो।
दस के यस सर।
तो इसके सामने तो ये बिल्कुल कुछ नहीं है। तो अब हमको निकालना है कि अगर ट्रक साइकिल से टकराएगा तो क्या होगा, ट्रक अगर साइकिल से टकराएगा तो क्या होगा, ठीक है, क्लियर हुआ कि नहीं हुआ।
क्या होगा? Yes sir.
तो आइए देखते हैं, पहले इसकी चीज़, एक चीज़ आप नोट कर लो कि ट्रक अगर साइकिल से टकराएगा तो क्या होगा, ये चीज़ देखो आप। तो सबसे पहले मैं निकालता हूँ वी वन, क्या निकालता हूँ, We one.
V one.
तो वी वन कैसे निकलेगा देखिए जी, तो V one is equal to, V one का फॉर्मूला क्या है, पहले मैं वी वन का फॉर्मूला लिख दूँ। वी वन का फॉर्मूला है M one minus M two upon M one plus M two into कितना, U one plus two M two upon M one plus M two into U two, ठीक है ना।
One. U two. Yes sir.
चलिए देखिए एम टू क्या है, स्कूटर का मास,
स्कूटर का मास।
और m1 one plus M two, देखो भाई एक चीज बहुत गजब होने वाली है यहाँ पे। यहाँ पे m2 जो है वो m1 से बहुत छोटा है, क्योंकि m2 क्या है, स्कूटर है, साइकिल है, और m1 क्या है, ट्रक है, तो बहुत छोटा है।
Yes sir. ट्रक है।
मतलब आप इसको नेग्लिजिबल मान सकते हो। क्या मान सकते हो?
Negligible.
मान सकते हो।
Yes sir.
बहुत अच्छे से ध्यान देना पड़ेगा इस चीज को आपको। देखिए ऊपर क्या है, स्कूटर का मास है कि नहीं है, और नीचे क्या है, स्कूटर और ट्रक दोनों का।
Yes sir. Yes.
तो जब आप किसी चीज को जैसे कि 10 को आप 17,000 में डिवाइड करोगे तो इसकी बैंड बच जाएगी कि नहीं बच जाएगी?
बच जाएगी।
इसका आंसर कितना आएगा, zero point zero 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 something. बोलो हाँ।
Yes sir.
तो यही तो हो रहा है इसमें कि इसमें आपने छोटे में से बहुत बड़े को डिवाइड किया तो इसकी बैंड बच गई। बोलो इसका आंसर कितना आया, जीरो।
Zero.
अब इसी से उम्मीद है, आइए देखते हैं वी वन इक्वल टू क्या होगा। देखो भैया एम वन और minus M two, Truck के मास में से स्कूटर का मास आपने माइनस किया है तो ट्रक का मास क्या कम हो जाएगा?
Yes sir. Yes sir. Yes sir. नहीं।
नहीं होगा, ट्रक का मास ट्रक का मास बना रहेगा। बोलो हाँ है ना।
Yes sir.
और नीचे ट्रक का मास और स्कूटर का mass, clear?
Yes sir.
Truck का मास और किसका मास, स्कूटर का मास।
Scooter का मास
तो भैया ट्रक के मास और स्कूटर के मास में ऐड करोगे तो ट्रक का मास ज़्यादा चेंज तो होगा नहीं, लगभग वो ट्रक के ही मास के बराबर समझ लो।
नहीं।
मतलब एम वन एम टू से इतना बड़ा है तो M one plus M two is near about कितना होगा, एम वन ही तो होगा।
M one.
बोले ऐसा नो, क्लियर है?
Yes sir. Yes sir. Yes sir.
आप जैसे कि मुझसे लेके गए हो उधार दस लाख एक रुपए, कितने रुपए, और मुझे लौटा करके दे रहे हो कि सर लो मैं दस लाख रुपए आपको दे पाऊंगा, तो क्या मैं एक रुपए के लिए लड़ूंगा?
दस लाख है। नहीं।
क्योंकि इतनी बड़ी क्वांटिटी है दस लाख एक कि उसके सामने एक रुपए का कोई वैल्यू नहीं है।
नहीं है।
इसलिए ट्रक के मास के सामने स्कूटर के मास की कोई वैल्यू नहीं है।
नहीं है।
तो एम वन ऊपर भी और नीचे भी एम वन, और मल्टीप्लाई बाई कितना, तो इससे ये क्या हो गया, तो वी वन इक्वल टू कितना, हाँ देख रहे हो क्या हो रहा है।
M U one cancel. U one
मतलब यदि ट्रक में, किसमें, ट्रक से अगर साइकिल टकराई है, देख रहे हो, ट्रक से साइकिल टकराई है, ट्रक की स्पीड कितनी थी, you one, ठीक है ना, साइकिल की स्पीड कितनी है, यू टू, साइकिल की स्पीड कितनी है, यू टू, तो और इसकी स्पीड कितनी है, वी वन, कितनी स्पीड है, तो वी वन कितना आ रहा है, यू वन, मतलब ट्रक जिस स्पीड से आ रहा था उसको पता भी नहीं चलेगा, वो उसी स्पीड से चलता रहेगा।
truck में। Yes sir. Yes sir. U one. U two. V one. जा।
समझ गए ना?
Yes sir.
ऐसे हाथी के पांव के नीचे चींटी आती तो पता नहीं चलता है, तो वैसे ट्रक को भी पता नहीं चलेगा कि क्या हो गया। समझ गए?
यस।
तो ट्रक भी उसी स्पीड से यू वन स्पीड से चलता रहेगा, V one equal to U one, V one equal to U one.
U
अब हम निकालते हैं वी टू, साइकिल का क्या हुआ, साइकिल की स्पीड का क्या हुआ, तो हम निकाल रहे हैं अब क्या, यू टू निकाल, वी टू निकालने वाले हैं।
क्या हुआ?
क्या निकालने वाले हैं, वी टू निकालने वाले हैं।
V two.
आइए तो वी टू निकालेंगे तो वी टू का फॉर्मूला तो ये लिखा हुआ है, ये देखिए वी टू का फॉर्मूला ये लिखा हुआ है, ठीक है ना।
Yes sir.
ओके, तो we to का फॉर्मूला निकालेंगे कि we to का क्या होने वाला है। देखिए बताते हैं we to का क्या होने वाला है। चलिए तो we to का फॉर्मूला पहले लिख लेता हूं मैं अपनी तरफ से। बोलिए we two equals to क्या होता है, बोलिए we two equals to, बोलिए two M one, two M one है ना, upon M one plus M two, ठीक है ना, into you one plus, ना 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 बिल्कुल गलत बोल रहे हैं, प्लस कितना आता बताइए, M two minus M one upon
Two M one upon M one plus M two M two U one two M two M two minus M one upon M one plus M two और into में U two.
into U two, बिल्कुल सही है। अब देखिए होगा क्या, we two equal to, देखिए टू एम वन यानी कि किसका मास, ट्रक का मास का दो गुना, बोलो हाँ, और नीचे भी क्या ट्रक और स्कूटर, ट्रक और साइकिल, तो किसका मास बना, ट्रक का, इंटू कितना, you one.
Yes sir.
ऊपर देखिए, ऊपर क्या हो रहा है, ऊपर, ऊपर जो है आपके पास में,
ऊपर भी तो ट्रक का मास
ऊपर देखिए ट्रक का मास, ऊपर स्कूटर और ट्रक का माइनस, मतलब माइनस ट्रक का, बोलिए हाँ है ना, मतलब एक तरीके से माइनस एम वन, क्या बनेगा, माइनस M one बनेगा कि नहीं बनेगा, और नीचे M one plus M two मतलब कि बहुत बड़ा मास, बहुत बड़ा, और स्कूटर की वेलोसिटी कितनी, you to.
yes sir. M one yes sir. Mass U two. Sir इसको एम वन क्यों नहीं लिख सकते M one plus M two को?
some कहां पर नीचे,
यस सर, क्योंकि ये भी तो यहाँ पे ट्रक का मास ही तो बनेगा।
ओके ओके ओके, चलिए इसको आप कह रहे हैं, इसको हम क्या लिख लें, M one, ठीक है ना।
M one. Yes sir.
चलिए अब देखिए क्या होने वाला है, ये, ये क्या हो गया, Cancel, तो we two equal to कितना हो गया, टू you one, क्या हो गया, V two equal to two U one, ठीक है ना।
Cancel. Two U one U one
और ऊपर एम टू में से एम वन माइनस हुआ है, एम टू में से एम वन minus हुआ है, ये देखिए एम वन में से एम वन क्या हो गया, कैंसिल, तो कितना आ गया, माइनस you to, क्या आ गया, minus you to.
minus one cancel minus U two
तो जो सेकेंड पार्टिकल की वेलोसिटी आई है वो कितनी आई है, two U one minus U two, V two is equals to two U one और माइनस का कितना, you to.
U
अब देखिए जो you to है ना, होता क्या है, इसको जीरो ले रहे हैं, क्या ले रहे हैं इसको हम, Zero ले रहे हैं।
zero.
क्यों ले रहे हैं जीरो, ये नीचे का मास क्या है, बहुत बड़ा है, बोलो हाँ है ना भाई।
Yes sir.
ऊपर की चीज क्या आएगी, डिफरेंस कम आएगा कि बढ़ के आएगा, कैसी बात कर रहे हो भाई, दो चीज का प्लस और दो चीज का माइनस, तो कम, डिफरेंस हमेशा क्या होता है, कम, और एडिशन हमेशा क्या होता है, ज्यादा, और कम में से जब ज्यादा को आप डिवाइड करते हो तो आंसर आता है zero point zero zero something, बोलो ये नो।
बढ़ के आएगा, नहीं कम आएगा। हाँ कम आएगा, ज़्यादा आएगा। Yes sir.
तो इसलिए ये जो है ना, ये कोई काम की ज़्यादा नहीं है, इसे मतलब हम क्या मान सकते हैं, नेग्लिजिबल।
Negligible.
इसलिए इसका आंसर राउंड ऑफ करके हम लोग क्या लेते हैं, लगभग लगभग टू you one, क्या लेते हैं, मतलब मजे की बात क्या देख रहे हो, यहाँ हो क्या रहा है कि अगर आपने ट्रक से अगर साइकिल टकरा दी है, बोल रहे हैं, तो ये क्या था you one और ये क्या था, You to, बिल्कुल सही।
Two U yes yes sir. U two
तो हो क्या रहा है, टकराने के बाद ट्रक तो वी वन तो you one से ही चल रहा है, हाथी चले अपनी चाल, बोलो हाँ।
Yes sir.
मगर जो साइकिल है भाई साहब जिससे टकराया है, जो साइकिल है उसकी वेलोसिटी कितनी है, you one का डबल, you one का डबल, मतलब इतनी जोर की टक्कर हुई है कि जो साइकिल है वो फेंक जाएगी।
Double
कितने से फेंकेगी, इसके डबल के, ट्रक के डबल के।
double के।
आई बात समझ में?
Yes sir.
तो ट्रक के डबल में साइकिल फेंक जाएगी।
Yes sir.
Clear?
Yes sir.
Second body, second condition देखते हैं अब। सेकंड कंडीशन और लास्ट है इसका, मजा आने वाला है। फोर्थ कंडीशन, फोर्थ कंडीशन है, जबरदस्त कंडीशन है। देखिए क्या है fourth condition, if M one is very very less than M two, M one is very very less than M two.
Heavier.
हाँ, पिछले बार एम टू छोटा था, इस बार कौन छोटा है, एम वन।
M one.
मतलब कि साइकिल जो है जा करके किससे टकरा गई है, ट्रक से।
Truck से।
किससे टकरा गई है, ट्रक से।
ट्रक से।
ये एम वन है और ये क्या है, एम टू।
Yes sir. M.
ये दस किलोग्राम की है और ये बीस हज़ार, बीस हज़ार या सत्रह हज़ार किलोग्राम, ठीक है ना।
Yes sir. सत्रह हजार।
और लोड रहता तब तो चालीस टन का हो जाता भाई साहब।
Yes sir.
हाँ, देख रहे हो, ये होने वाला है, टकराने वाला है। तो क्या होने वाला है, साइकिल का क्या होगा, <laughs> वी वन क्या होगा और ट्रक का भी क्या होगा, वी टू का क्या होगा, ठीक है ना।
Yes sir.
चलिए, M one is very very less than M two. चलिए तो फार्मूला बनाते हैं। सबसे पहले हम जानते हैं V one is equal to क्या होता है, बोलिए। V one is equal to
M one minus M two और M one plus M two
M one plus M two into U one plus
और into में two M two upon M one plus M two और into U
upon into U two. ये देखिए सबसे पहले हमारे पास ये है, ये है हमारे पास वी वन, ठीक है ना।
U two. Yes sir.
अब आइए हम वी वन पुट करते हैं। देखिए M one minus M two, M one minus M two, M one मतलब क्या है, साइकिल, और ये क्या है, ट्रक।
Cycle. Truck.
तो भैया इसके सामने इसकी क्या चलेगी, ये माइनस एम टू आएगा कि नहीं आएगा, आएगा ना।
Minus M two आएगा आएगा।
और नीचे cycle plus truck, near about truck ही है ये, cycle plus truck Near about क्या है, ये ट्रक ही है, है कि नहीं है, है ना।
ट्रक है तो yes sir. ट्रक ही है तो माइनस ही आएगा ये।
नियर अबाउट ट्रक ही है, मतलब क्या आ जाएगा, M one plus M two मान के चलो इसको थोड़ा सा, और इसको ले लो यू वन, बोलो हाँ है ना,
Yes sir.
ठीक है, क्लियर।
Yes sir.
हम किसकी वेलोसिटी निकाल रहे हैं, पहले हम साइकिल की निकाल रहे हैं। वी वन क्या होगी, साइकिल की, है ना।
Yes sir.
चलो अब देखो नीचे ऊपर टू एम टू यानी कि साइकिल, ऊपर किसकी, साइकिल का मास, और नीचे दोनों ट्रक और साइकिल का, तो ये तो हो गया कितना, जीरो।
Ji.
अब यहाँ देखो भाई साहब, V one equal to minus का एम टू, हाँ है ना।
Yes.
साइकिल और ट्रक का मास किसके बराबर होगा, लगभग ट्रक के, और इंटू कितना, यू वन, तो ऐसे ये क्या हो गया, कैंसिल, तो वी वन इक्वल टू कितना, minus U two, O U two है ना, यू वन, ओ सॉरी गलती हो गई, U one, V one equal to कितना, माइनस यू वन।
Truck के। U one. U one.
मतलब हो क्या रहा है देख रहे हो, मतलब यू वन वेलोसिटी से लेके साइकिल गई थी और किससे टकराई थी, ट्रक से।
Yes sir. Truck से।
ट्रक you to पे है, ठीक है ना, ये you one पे है, तो साइकिल जो है उसी वेलोसिटी को लेकर के बाहर माइनस you one मतलब निगेटिव साइड में वापस आ जाएगी, है ना।
Yes sir. Yes. Yes sir.
मतलब साइकिल ट्रक से टकराई और उसी वेलोसिटी से कहाँ आ गई, वापस।
वापस।
ट्रक को हिला पाएगी क्या?
नहीं।
नहीं, उसी वेलोसिटी से क्या आ जाएगी, वापस आ जाएगी, है ना।
वापस। Yes sir. Yes sir.
Perfectly elastic की कोलिजन, हालाँकि साइकिल नहीं करती है, मगर हम साइकिल को समझ रहे हैं, अभी कंसीडर कर रहे हैं, ठीक है।
Yes sir.
देख, दूसरा देखते हैं भाई कि ट्रक के साथ क्या होगा।
Yes sir.
आप जान चुके हो, हाथी चले अपनी चाल, है ना।
Yes sir.
ट्रक को क्या होगा, कोई छू करके चला गया होगा, पता भी नहीं चले कौन सी चींटी छू के चली गई।
Yes sir.
तो देखते हैं दूसरा, V two is equal to कितना होता है बताइए।
V two is equal to
V two is equal to,
M M two minus M one.
V two is equal to कितना होता है, हम्म, कि पक्का कि टू एम वन, देखिए जरा, V two equal to two M one, हाँ, V two is equal to कितना होता है, two M one upon M one plus M two into U one, है ना।
M two minus M one. Yes sir. हाँ, टू एम वन. Yes sir.
V two is equal to two M one, hmm,
M one upon M one plus M two into में U one.
Hmm, into कितना, you One, और plus M two minus M one
U one. M two minus M one. M one upon में M one plus M two.
Upon M one plus,
M two into U two.
हाँ जी याद रखिएगा। देखिए फर्स्ट वाले में वी वन में M one minus M two होता है और सेकंड वाले में M two minus M one, ठीक है ना,
M one. Yes sir.
ठीक है। देखिए सो अब क्या है भाई, एम वन यानी साइकिल और नीचे ये हाथी और साइकिल, ये तो जीरो हो गया, You one कुछ भी बना रहे, बोलिए हाँ है ना, Plus M two minus M one, M two minus M one, तो भैया M two minus M one क्या रहेगा, एम टू ही तो रहेगा, ट्रक ही तो है, और नीचे क्या है M one plus M two, ये भी क्या है, ट्रक ही तो है, तो यहाँ पे क्या आएगा you to, क्या है ये You to, तो एम टू से एम टू क्या हो गया Cancel, तो we two equal to कितना you to, मतलब पहले भी you to से था और टकराने के बाद भी किससे चलेगा, you to से चलेगा, उसको कुछ पता नहीं चलेगा, तो We two equal to कितना हो गया You to, clear हो गया,
Yes sir. Yes sir. Yes sir. Yes sir. M one. Yes sir. Yes sir. M two. रखिए। You to. You to. Cancel. नहीं चलेगा। U two. Yes sir.
ठीक है ना। तो जो अगर आपके पास जो बॉडी चल रही थी you to velocity से, है ना, Same velocity से आपकी चलती रहेगी, सेम वेलोसिटी से आपकी चलती रहेगी।
Yes sir. रहेगी।
अब आप स्पेशल केसेस में बना सकते हैं कि V two equal to U two I है, if heavy body at rest, if heavy body At rest, अगर ये बॉडी रेस्ट पे हो मतलब you to कितना रहा होगा जीरो, तो we two equal to कितना जाएगा, जीरो जाएगा।
At rest. Zero. Yes sir.
मतलब साइकिल ने खड़े ट्रक में ठोकर मार दी है तो ट्रक टस से मस नहीं हिलेगा, बल्कि साइकिल जिस वेलोसिटी से गई है उसी वेलोसिटी से वापस आ जाएगी।
नहीं आ जाए।
स्ट्राइकर में यही होता है, आपका स्ट्राइकर होता है, जा करके कैरम बोर्ड को टक्कर मारता है, वो कैरम बोर्ड क्या है, बहुत बड़ा है, बहुत हैवी है, स्ट्राइकर जा करके उसी वेलोसिटी से वापस आ जाता है और आप कहते हैं हमने रिबाउंड मार दिया।
Yes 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 sir. बहुत बड़ा। आ जाए।
क्या मार दिया?
Rebound.
रिबाउंड, रिबाउंड, रिबाउंड जो भी बोलते हो, ठीक है, क्लियर हो गया। तो क्या केस बना?
Yes sir.
When lighter body collide with the heavy body then heavy body remains at rest.
Yes
अगर हैवी बॉडी रेस्ट पे थी तो heavy body will remains at rest and the lighter body rebound with the same velocity.
rest.
जिस वेलोसिटी से गई थी उसी वेलोसिटी से वापस आ जाएगी।
आ जाएगी।
तो गाइज ये रहा आज का भाई साहब कोलिजन, पूरा हमने करा दिया है। ये इसको हम बोलते हैं वन डायमेंशनल कोलिजन। क्या बोलते हैं इसको हम?
One dimensional.
ये पूरा हो चुका है। Thank you so much for being with Lokesh sir unlimited study zone.